So hello friends welcome to back our YouTube education channel आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं class six Hindi chapter number five Dharti Ko Mahkaye workbook. Question number one निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उसका क्रम अक्षर प्रश्न के सामने दिए गए बॉक्स में लिखिए। नंबर वन खुश खुश कौन रहते हैं? फूल। सेकेंड नंबर, सूरज की किरणें रोज धरती पर आती हैं। थर्ड, दीपक क्या जलाकर दुनिया को रोशनी देता है? हृदय। फोर्थ, अपना अंतर जलाकर दीपक किसको रोशन करता है? दुनिया को। हम अपने अच्छे सच्चे कामों में सारी धरती को महकाएँगे। सेकेंड क्वेश्चन, कोष्ठक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर वन, बगिया के फूलों को देखो कैसे खुश खुश रहते हैं। सेकंड नंबर, सूरज की किरणों को देखो रोज धरा पर आती है। थर्ड नंबर, दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है। फोर्थ नंबर, आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाएं। क्वेश्चन नंबर थ्री, सही वाक्यांश चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए। नंबर वन, जगत को रोशन करने के लिए दीपक अपना हृदय जलाता है। सूरज की किरणों सारे संसार को चमकाती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। नंबर वन, आपके आसपास में कौन कौन से फूल दिखाई देते हैं? मोगरा, कमल, गुलाब, जूही, गुड़हल और सूर्यमुखी। प्रकृति के तत्व कौन कौन से हैं? सूर्य, दीपक, पानी, वायु प्रकृति के तत्व हैं। थर्ड नंबर, कौन फूलों को हंसने से नहीं रोक पाता? आंधी और तूफान फूलों को हंसने से नहीं रोक पाता। फोर्थ नंबर, धरती पर धरती को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए आप क्या करेंगे? धरती को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए हम सच्चे और अच्छे काम करेंगे। फिफ्थ नंबर, जग में नाम कमाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? जग में नाम कमाने के लिए हमें अच्छा इंसान बनना पड़ेगा। सिक्स नंबर, प्रकृति से हमें क्या क्या मिलता है? प्रकृति से हमें हवा, पानी, प्रकाश मिलता है।
फिफ्थ नंबर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नंबर वन, फूल, सूरज और दीपक से हमें क्या सीख मिलती है? फूल हमेशा मुस्कुराते रहते हैं, सूरज अंधेरे अंधेरे दूर करके हमें प्रकाश देता है, दीपक स्वयं को जलाकर जग को रोशन करता है। इनसे हमें यह सीख मिलती है कि हमें हर परिस्थिति में खुश रहकर अपना काम करना चाहिए। सेकेंड नंबर, यदि सूरज न निकलता और बगीचे में पेड़ चलते तो क्या होता? यदि सूरज न निकलता तो बादल न बनते, वर्षा नहीं होता आदि। और यदि बगीचे में पेड़ चलते तो हर तरफ तबाही और अफरा तफरी मच जाती। सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। नंबर वन, रोशन करना, उजाला करना, प्रकाशित करना। वाक्य, दिया खुद जलकर घर को प्र, प्रकाशित करता है। सेकेंड नंबर, इंसान बनना, अच्छा आदमी बनना, अच्छा काम करके अच्छे इंसान बन सकते हैं। नाम कमाना, यश प्राप्त करना। वाक्य, गांधी जी ने समाज सेवक बनकर जग में नाम कमाया। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखकर उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। नंबर वन, पुष्प। इसका समानार्थी शब्द है आपका फूल और इसका वाक्य है आपका फूल जगत को महकाते हैं। फिर आपका है सूरज, जिसका समानार्थी शब्द है आपका सूर्य, भानु, रवि, भास्कर, दिनकर, जिसका आपका वाक्य है सूर्य बहुत गर्म है। थर्ड नंबर, भूमि। भूमि का आपका समानार्थी शब्द है धरती, धरा, जमीन। फिर आपका इसका वाक्य है धरती हमारी माँ है। फोर्थ नंबर, मानव, जिसका आपका समानार्थी शब्द है इंसान, मनुष्य, जिसका वाक्य है आपका इंसान दिन रात मेहनत करते हैं। फिफ्थ नंबर, दिया, दीपक, जिसका वाक्य है आपका दीपक अंधेरे अंधेरा हरता है। क्वेश्चन नंबर एट, कोष्टक में से उचित सर्वनाम चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर वन, तुम्हारा नाम क्या है? सेकेंड नंबर, देखो तो कोई इधर ही आ रहा है। थर्ड, खाने के लिए कुछ तो दे दो, बहुत भूख लगी है। फोर्थ नंबर, मैंने अपना काम पूरा कर लिया है। फिफ्थ नंबर, आप कहाँ जा रहे हैं? और यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर नाइन आया है, निम्नलिखित प्रश्नों, निम्नलिखित शब्दों का वचन परिवर्तन कीजिए। नंबर वन, लड़का, लड़के। सेकेंड नंबर है पंखा, पंखे। थर्ड नंबर है आँख, आंखें। फोर्थ नंबर किताब, किताबें। फिफ्थ नंबर पौधा, पौधे। सिक्स नंबर पेंसिल, पेंसिलें। इसी के साथ आपका यहाँ पे चैप्टर नंबर फाइव फिनिश होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।